गाइस ये वीडियो उन भाइयों के लिए जो भाई बिल्कुल नया है और इस amplifier के बारे में कुछ नहीं जानता है। अगर कोई भाई इस amplifier को खरीद लिया है और उसे बिल्कुल नहीं पता है कि इसे कनेक्शन कैसा करना है, कितना स्पीकर लगाना है, कितना वोल्टेज का लगाना है, ओम मैचिंग कैसा होता है, किस जगह पर वायर कनेक्शन करना होता है, एलएमटी कौन सा मतलब जगह पर लगाना होता है, स्पीकर कौन सा जगह पर कनेक्शन करना होता है, ये सब आपको फुल बेसिक चीज आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। और अगर आप लोग पहले से इस amplifier के बारे में जानते होंगे तो ये वीडियो आप सभी के लिए नहीं होगा, जो भाई न्यू है उन भाइयों के लिए है। अगर आप लोग फिर से सीखना चाहते हैं किस तरह करना है तो आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देख सकते हैं। मैं अच्छी तरह से इस amplifier के बारे में आपको बताने वाला हूं और टोटल आपको फुल जानकारी आपको मिलने वाला है। आप लोग बेसिक चीज भी जान जाएंगे और किस तरह होता है वो भी आप सभी को पता चल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को तुरंत शुरू करते हैं। चैनल को आप लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो लाइक और बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो तुरंत शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करूंगा, देखिए ये रहा amplifier. आप लोग amplifier शायद खरीद लिए होंगे तो आप सबको बता देना चाहूंगा, देखिए इस amplifier का जो कि पहला फ्रंट जो कि लुक आपको देखने को मिल जाता है, इसमें आपको क्या क्या चीज देखने को मिलेगा, इसमें क्या क्या काम होता है, चलिए ये सबसे बेसिक चीज आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको amplifier में देखने को मिलता है जो कि stranger का ब्रांड जो कि लिखा हुआ stranger का, जो कि stranger का amplifier है या नहीं है तो ये मेंशन करता है, ये बाकी में stranger का amplifier है। और उससे नीचे आपको एलईडी इंडिकेटर आपको देखने को मिलता है। जैसे आप लोग कोई सॉन्ग प्ले करेंगे इसमें शो करेगा, जैसे हमें ब्लिंकिंग होगा, जिस तरह मतलब साउंड आपको खोलिएगा उसी तरह आपका लेवल बढ़ते जाएगा, ये ये शो करता है जो कि इंडिकेटर। और उसके नीचे आपको देखने को मिलता है जो कि चार वॉल्यूम बटन। सबसे पहला आपका मास्टर वॉल्यूम इसे कह सकते हैं जो कि पूरा साउंड को कंट्रोल करेगा। जैसे आप कम या ज़्यादा करेंगे ये कंट्रोल करेगा और इसे आप लोग मेन चीज भी कह सकते हैं, पूरा साउंड को यही कंट्रोल करेगा। दूसरा वॉल्यूम आपको देखने को मिलता है बेस का, ये बेस आपका बेस बढ़ाएगा, जैसे आप लोग को सुनने को मिलता है टॉप बॉक्स में। आप लोग हालांकि आप लोग थोड़ा बहुत जानते होंगे, ये बेसिक चीज है, हालांकि आपको पहले से भी पता होगा। दूसरा वॉल्यूम आपका मिड वॉल्यूम है और मिड वॉल्यूम भी आप लोग जानते होंगे, ये आपका साउंड को मिड करने के लिए होता है। और तीसरा वॉल्यूम आपका ट्रेबल का है, जैसे कि आप लोग जानते होंगे थोड़ा सा झनकार या थोड़ा सा साउंड को पतला करता है, ये भी आपको बेसिक चीज है, हालांकि आपको पता होगा पहले से भी। चले आगे बढ़ते हैं। दूसरा आपका ए बटन आपको देखने को मिलता है, पुश बटन रेड का, ये आपका स्पीकर और हॉर्न के लिए। तो ये क्या चीज़ है चलिए आपको बताता हूँ। सबसे पहले बात करूंगा, जैसे आप लोग पुश करेंगे ये स्पीकर मोड में चला जाता है और इसे आप लोग स्पीकर कनेक्शन करके चला सकते हैं, ये आराम से चलता है। और जब इसे हॉर्न मोड में करेंगे तब आप लोग एलएमटी या ओम वाला यूनिट कनेक्शन करके चला सकते हैं, ये सेफ्टी से चलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। और आगे बढ़ते हैं तो आगे आपको देखने मिलता है इस amplifier की मॉडल नंबर जो कि pbt701 है, जो कि ये amplifier का मॉडल नंबर है, ये तो आपको पता होगा।
और इसमें आपको नीचे आपको देखने मिलता है जो कि सीबी और पुश बटन आपको देखने मिलता है। तो ये क्या काम करता है चलिए आपको बताता हूँ। ये देखिए एक प्रकार का रीसेट बटन है, जैसे कि आपका amplifier ओवरलोड होगा तो आप इसे रीसेट कर सकते हो, तो पुश कर सकते हैं, ये रीसेट होगा तब आप लोग amplifier को रन कर सकते हो, मतलब चला सकते हैं। तो ये आपका रीसेट का काम करता है जो कि ओवरलोड के समय। चले अब दूसरा जो कि पॉइंट आपको देखने मिलता है जो कि पावर ऑन और ऑफ। तो आप लोग जानते होंगे जैसे amplifier को ऑन और ऑफ करेंगे तो नॉर्मली पॉइंट है, तो ये तो आपको पता भी होगा। चलिए ये आपका पूरा फ्रंट लुक आपको बता दिया हूँ सभी कुछ। चलिए अब चलते हैं बैक साइड। बैक साइड में आपको क्या देखने मिलेगा और क्या काम करेगा, चलिए इसके भी बारे में जान लेते हैं। तो देखिए ये रहा amplifier का बैक साइड और सबसे पहले आपको देखने मिलता है stranger का ब्रांड जो कि लिखा है, जो कि आगे साइड में भी आपको देखने को मिला है। और उसके बाद आपको stranger का pbt701 जो कि मॉडल नंबर आपको देखने को मिलता है। और नीचे आपका कुछ इसमें आपको दिया है जो कि सावधानी आपको बरतना चाहिए, जैसे कि इसमें सिंबल दिया है। और नीचे आपका ओरिजिनल की लोगो देखने को मिलता है जो कि 2022 में अभी इसी तरह आपको ओरिजिनल बारकोड आपको देखने को मिलेगा। इसमें आपको सीरियल नंबर और बारकोड बीच में देखने को मिलेगा। ऊपर में आपका जो कि मॉडल नंबर आता है वो आपको देखने को मिलेगा pbt701 इसी प्रकार। और ये आपका ओरिजिनल amplifier है जैसा आप लोग देख सकते हैं। और इधर आपका देखने को मिलता है जो कि आपका 220 एसी जो कि इसमें पावर कोड मतलब देखने को मिलता है। और इसे जस्ट आपका अर्थिंग का सेक्शन आपको देखने को मिलता है, तो इसे आप लोग जमीन से अर्थिंग ले सकते हैं। ये ज़्यादातर लाइव प्रोग्राम के लिए काम में लिया जाता है, हालांकि डीजे के लिए उतना काम में नहीं लिया जाता है। चले आगे आपको एक बड़ा सा फैन आपको देखने को मिलता है और जस्ट इसमें आपको लाइन इन और लाइन आउट का आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। तो ये दोनों क्या चीज है चलिए आपको वो भी बताता हूँ, ये किस काम में लिया जाता है और इसका काम क्या होता है चलिए आपको भी बताता हूँ। सबसे पहले बात करूंगा लाइन इन। तो देखिए लाइन इन सबसे पहले आपको इनपुट इसी में देना पड़ेगा, क्योंकि इसी का सबसे बड़ा काम होता है। जब भी आप लोग कोई भी साउंड मतलब प्ले करेंगे, आप लोग मोबाइल के थ्रू मतलब जैक यहाँ पर लगाएंगे, फिर लैपटॉप या सीडी प्लेयर किसी भी थ्रू मतलब इनपुट पहले आपको इसी पर देना पड़ेगा। पहला जैक इसी में लगाना पड़ेगा मतलब साउंड को प्ले करने के लिए। तो ये आपका बेसिक चीज़ें आपको पता होना चाहिए, मैं आपको बता रहा हूँ। और दूसरा आपका लाइन आउट, तो इसमें आप लोग दूसरा amplifier को कनेक्शन करके चला सकते हैं, मतलब एक इनपुट से आप लोग दूसरा भी amplifier को इनपुट दे सकते हैं। मतलब एक amplifier में सॉन्ग प्ले करेंगे तो उसमें भी आपका सॉन्ग प्ले हो जाएगा, उसमें भी आउटपुट मिलना शुरू हो जाएगा। तो बस इन दोनों का यही काम होता है। चले आगे बढ़ते हैं। इसमें आपको नीचे देखने मिलता है जो कि आउटपुट। तो आउटपुट में आपको तीन चीज आपको देखने मिलता है। सबसे पहले कॉम, टू ओम, फोर ओम, तो जो कि कम बोलते हैं उसे हम कॉमन भी बोलते हैं, आप लोग जानते होंगे।
तो ये तीन ऑप्शन आपको देखने मिलता है। तो इसका काम क्या होता है चलिए आपको बताता हूँ। देखिए इसका काम सिंपल होता है, जो कि स्पीकर कनेक्शन करने के लिए होता है, जो कि इसका आउटपुट है, जो कि मेन आउटपुट, जैसे आप लोग स्पीकर कनेक्शन कर सकते हैं। तो इसमें आपको तीन चीजें देखने मिलता है, जो कि कॉम, टू ओम, फोर ओम। तो जो भी कॉम आपको देखने मिलता है ये आपका माइनस होता है और बाकी दो टू ओम फोर ओम एक प्रकार की प्लस ही आप लोग सोच सकते हैं, मतलब प्लस होता है, लेकिन इसका कनेक्शन अलग अलग होता है क्योंकि स्पीकर के हिसाब से एक कनेक्शन होता है, मतलब किस जगह पर वह लगाना है आगे चल के आपको पता चल जाए कैसे आपको करना है। तो ये आपका तीनों चीज आपको हालांकि आपको समझ में आ गया, तो आगे चले आपको पूरा समझ में आ जाएगा। प्लीज लास्ट तक वीडियो बने रहे, हालांकि वीडियो थोड़ा सा लंबा बन रहा है लेकिन आपको full information आपको मिलने वाला है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे आपको देखने मिलता है जो कॉमन सत्तर वोल्ट और हंड्रेड वोल्ट आपको ऑप्शन देखने मिलता है। तो इसका काम क्या होता है चलिए आपको वो भी बताता हूँ। देखिए इसका काम जो कि यूनिट के लिए होता है, तो यूनिट कैसे, ये आपका एल एम टी यूनिट के लिए होता है और ओम वाला यूनिट कहाँ पर कनेक्शन करना है आगे आपको खुद ही पता चल जाएगा। थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं सारा चीज बताऊंगा। तो इसका काम होता है जो कि एल एम टी यूनिट कनेक्शन करना। तो जैसे इसका कॉमन देखने मिलता है ये आपका माइनस होता है और सत्तर और हंड्रेड एक प्रकार की प्लस ही आप लोग सोच सकते हैं, मैं आपको बता चुका हूँ, लेकिन आपको आगे और भी जानकारी मिलने वाला है कैसे करना है और किस तरह होता है। तो ये आपका पूरा बैक साइड का पूरा आपको रिव्यू बता दिया हूँ। चलिए अब बात करूंगा मेन चीज के बारे में, इसका स्पेशन, इसमें आपको क्या क्या देखने मिलेगा डिटेल भरा, तो इसके भी बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले बात करूंगा, देखिए इसका मॉडल नंबर आपको पता चल गया जो कि pbt 701 इसका मॉडल नंबर है। और ये amplifier आपका आरएमएस पावर आपका सात सौ वोल्टेज में आता है, मतलब ये amplifier आपका सात सौ वोल्टेज का होता है। इसका कोई भी मैक्सिमम पावर प्रोवाइड नहीं किया है amplifier में। हालांकि आप लोग जानते होंगे उधर amplifier maximum power provide करता है amplifier में, लेकिन इस amplifier में कोई भी मेंशन नहीं किया है। चले आगे बढ़ते हैं। इसका स्पीकर आउटपुट जैसा आप सभी को बैक पैनल में आपको देखने को मिल गया, जो कि टू ओम फोर ओम और लाइन वोल्ट का आपको सत्तर हंड्रेड इस तरह आपको ऑप्शन देखने को मिल गया बैक साइड में। और इसका पावर सप्लाई की बात करूंगा जो कि एसी में, तो इसमें एसी दिया है, डीसी का कोई भी ऑप्शन नहीं दिया है, मतलब आप इस amplifier को डीसी में नहीं चला सकते, ओनली एसी में ही चला सकते हैं, मतलब लाइन में चला सकते हैं। 220 वोल्ट में ये रिकमेंड करता है, तो आप लोग 220 वोल्ट से लेकर आप लोग 240 वोल्ट तक ये आराम से चलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं हैगा। और इस amplifier की टोटल वेट की बात करूंगा, वजन का, ये आपका 25 किलो 600 ग्राम ये अप्रोक्स इसका वेट होता है। तो बस इसका डिटेल भी आपको बता दिया हूँ। चलिए अब बात करूंगा लोड कैलकुलेशन के बारे में। इस amplifier में आप लोग लोड कितना डाल सकते हैं, मतलब इस amplifier में स्पीकर कितना डाल सकते हैं, कितना पीस चला सकते हैं और कैसे चला सकते हैं, कैसे कनेक्शन होगा, चलिए एक एक करके जान लेते हैं। तो सबसे पहले आपको एक चीज क्लियर कर देना चाहूंगा, देखिए इस amplifier में आरएमएस पावर 700 वाटेज दिया है तो आप लोग करीब हज़ार वाटेज तक भी लोड डाल सकती है, आराम से हैंडल कर लेगा, आराम से चला लेगा। तो ये बात पहले ही क्लियर कर रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे बात करूंगा इस amplifier में आप लोग कितना पीस स्पीकर चलाना चाहिए और कैसे चलाना चाहिए, कनेक्शन भी। तो देखिए सबसे बात करूंगा स्पीकर। तो देखिए स्पीकर आपका दो टाइप का आता है, जैसे कि आप लोग जानते होंगे एटम और सोलोम का स्पीकर आता है, तो आप लोग दोनों ही चला सकते हैं। तो देखिए एटम वाला स्पीकर आप लोग इस amplifier में दो पीस या फिर चार पीस चला सकते हैं, जो कि दो पीस आप लोग फोर में चला सकते हैं और चार पीस आप लोग टू ओम में चला सकते हैं, जो कि एटम वाला स्पीकर आपका होना चाहिए। जैसे आप सभी को बैक पेन में आपको देखने को मिला था, जो कि टू ओम फोर ओम इस तरह आपको ऑप्शन देखने को मिला था, जो कॉमन टू ओम फोर ओम। तो देखिए फोर ओम में आपका दो स्पीकर चलेगा एटम वाला, और टू ओम पर ऑप्शन पे आपका चार स्पीकर चलेगा एटम वाला। तो ये आपका क्लियर हो गया और उम्मीद करता हूँ ये समझ में भी आप सभी को आ चुका है और आ गया मेरे हिसाब से। चले आगे बात करूंगा जो कि सोलो ओम वाला स्पीकर आप लोग कितना पीस चला सकते हैं, जो कि फोर ओम और टू ओम के हिसाब से। तो देखिए जो कि आपका फोर ओम देखने को मिलता है, इस ऑप्शन पर आप लोग सोलो ओम का स्पीकर करीब आप लोग चार पीस चला सकते हैं और टू ओम का ऑप्शन पर आप लोग आठ पीस स्पीकर चला सकते हैं। तो कैसे चला सकते हैं चलिए आपको वो भी बता देता हूँ अब कनेक्शन के ऊपर। तो कनेक्शन आपका दो टाइप का होता है। सबसे पहले बात करूंगा सीरीज और पैरेलल। ज़्यादातर लोग पैरेलल कनेक्शन करके चलाते हैं, सभी लोग मोस्टली 90% करीब मान के चलते हैं, जो कि 90% लोग पैरेलल कनेक्शन करता है। तो पैरेलल कनेक्शन कैसे होता है चलिए जान लेते हैं। तो पैरेलल कनेक्शन सबसे पहले बात करूंगा माइनस और प्लस। तो आप लोग जानते हो माइनस प्लस कैसे कहते हैं, जो कि रेड वायर आपका प्लस होता है और ब्लैक वायर आपका माइनस होता है, ये आपको पता चल गया। और साथ ही स्पीकर में भी आपको देखने को मिलेगा जो कि रेड और ब्लैक, तो माइनस और प्लस इस तरह आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा स्पीकर में भी। तो आपको कनेक्शन कैसे करना होगा, तो सबसे पहले आपको एटम वाला दो स्पीकर कनेक्शन करके आपको बता देता हूँ, जो कि इस amplifier में फोर में कनेक्शन होगा। तो सबसे पहले बात करूंगा जो कि आपका दोनों स्पीकर का जो कि ब्लैक ब्लैक आपको देखने को मिलता है, जो कि सॉकेट जो कि माइनस होता है और रेड रेड आपका प्लस होता है, तो उसे आपस में सिंपल ही ऐसा कनेक्शन कर दीजिएगा, जो कि एक वायर आपका माइनस में और दूसरा स्पीकर का भी माइनस में जोड़ देना है और दूसरा आपका रेड वायर भी आपका रेड में दे देना है, मतलब स्पीकर का पहला स्पीकर में दूसरा स्पीकर में भी रेड वायर में दे देना है, जो कि इसी प्रकार जो कि सिंपल कनेक्शन है, जो कि काफ़ी लोग करते हैं, जो कि 90% मान सकते हैं। ये पैरेलल कनेक्शन होता है और आप लोग इस दो स्पीकर को इस amplifier में भी आप लोग कनेक्शन कर सकते हैं। जैसे कि जो कि इसका माइनस जो कि ब्लैक वायर सिंपल जो कि कॉमन में आपको बताया जो कि माइनस होता है उसमें आपको डाल देना है, जो कि कनेक्शन कर देना है, और रेड वायर आपका फोर में डाल देना है, जो कि आपका दोनों स्पीकर एटम प्लस एटम आपका आपस में जोड़कर आपका फोरम आ जाता है, ये आपको पता होना चाहिए, शायद आपको नहीं बताया हूँ, चलिए आपको बता देता हूँ। देखिए दो दो आपका एटम में मिलाएंगे जो कि parallel connection, ये आपका parallel connection होता है। तो जैसे आप लोग इस तरह करेंगे ये आपका ओम घटेगा, मतलब एट एट आपका आ जाता है, फोर मतलब आधा हो जाता है। और इस amplifier में जो कि फोर में ऑप्शन दिया है तो इस amplifier में फोर में कनेक्शन कर दीजिएगा, ये आराम से चलेगा। लेकिन आपको वोल्टेज मैचिंग को भी देखना पड़ेगा। तो कैसे, अगर मान लीजिए इस amplifier में जो कि लोड आपको पहले भी बता चुका हूँ, जो हज़ार वोल्टेज का लोड डाल सकते हैं, तो आपका स्पीकर की वोल्टेज कम से कम साढ़े चार सौ वोल्टेज से लेकर आपका पाँच सौ वोल्टेज का होना चाहिए एक ही स्पीकर। तो आप लोग दो स्पीकर इस amplifier में कनेक्शन के चला सकते हैं, या फिर आप लोग चार सौ वोल्टेज प्लस चार सौ वोल्टेज का दो स्पीकर कनेक्शन करके चला सकते हैं, जो कि फोरम में ये आराम से लोड लेगा और ये बेस्ट लोड है। तो आप लोग इस तरह चला सकते हैं कनेक्शन करके। तो ये आपको पता चल गया जो कि parallel connection. तो चलिए आपको और भी बता देता हूँ जो कि टू ओम में चार स्पीकर कैसे करना है। तो देखिए चार स्पीकर आपका एट ओम वाला स्पीकर ले लेना है और उसी तरह कनेक्शन करना है, जो कि आपस में जो कि आपका रेड रेड और माइनस माइनस इस तरह सभी स्पीकर में कनेक्शन कर देना है, जो कि एक साथ में, और आपका अलग अलग टॉप होगा तो उसी तरह आपको करना है। आपस में सब एक जगह जोड़ के जो कि रेड रेड और माइनस माइनस होना चाहिए, मतलब ब्लैक ब्लैक वायर होना चाहिए। इसी तरह मैं आपको दिखा रहा हूँ। और उसी प्रकार आपका कॉमन में एक बार जो कि ब्लैक वायर दे देना है और जो कि दूसरा आपका रेड वायर बचेगा वो आपका टू ओम में दे देना है। इसी प्रकार आपको कनेक्शन करना है। और चारों स्पीकर की मतलब वोल्टेज की बात करूंगा तो कम से कम 250 वोल्टेज की स्पीकर होना चाहिए। और ये आपका 15 इंची का भी स्पीकर हो सकता है, फिर 12 इंची का भी स्पीकर हो सकता है। उसके ऊपर स्पीकर की वॉइस कॉइल भी मायने रखता है, स्पीकर की वॉइस कॉइल कितने इंची का है। अगर ज़्यादा इंची का है तो इसमें आप लोग वोल्टेज को कम कर दीजिएगा, मतलब जैसे कि 800 वोल्टेज लोड डाल सकते हैं। अगर आपका स्पीकर की वॉइस कॉइल कम है तो इस amplifier में हज़ार वोल्टेज तक लोड डाल सकते हैं। इसी प्रकार आपको लोड डालना है, कनेक्शन भी इसी तरह करना है। तो ये आपका parallel भी कनेक्शन हो गया और लोड भी आपका हो गया, दोनों एक साथ में आपका काम पूरा हो गया। और ये आपको अच्छी तरह से समझ में भी मेरे हिसाब से आ गया है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा है। चलिए आप बात करूंगा सीरीज कनेक्शन कैसे करना है और लोड के साथ। जैसा आप सभी को पहले भी बता चुका हूं, जो कि आपका फोर में आपका चार स्पीकर चलेगा और टू में आपका आठ स्पीकर चलेगा, जो कि एट ओम वाला स्पीकर को आप लोग सीरीज में करके आठ स्पीकर या फिर चार स्पीकर चला सकते हैं। तो देखिए सीरीज कनेक्शन थोड़ा सा अलग टाइप का कनेक्शन होता है और काफ़ी लोग इसे नहीं जानते होंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करूंगा सोलह का दो स्पीकर आप सभी को लेना पड़ेगा और कनेक्शन की बात करूंगा कैसे करना होगा। तो सबसे पहले बात करूंगा, देखिए दोनों स्पीकर की आपका रेड और प्लस तो आपको पता चल गया, माइनस और प्लस। तो दोनों स्पीकर में से कोई एक स्पीकर का ब्लैक वायर मान लेते हैं, इसमें आपको एक वायर डाल देना है, मतलब एक तार इसमें कनेक्शन करना है।
और उसी तार का दूसरा छोर जो कि इसमें आपको दिखा रहा हूँ, इसमें सिंपली दूसरा स्पीकर का प्लस पॉइंट पर जोड़ देना है। चलिए आपको फिर से बता रहा हूँ, एक स्पीकर का माइनस पॉइंट और दूसरा स्पीकर का प्लस पॉइंट, इसे आपस में कनेक्शन कर देना है, जो कि एक ही तार लेकर जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इसी प्रकार करना है। और जो कि दोनों स्पीकर का टर्मिनल जो कि एक एक सॉकेट बच जाता है, जो कि पहला स्पीकर का आपका प्लस सॉकेट बच जाता है और दूसरा स्पीकर का माइनस सॉकेट बच जाता है। तो आपको करना क्या है, तो जो कि आपका दूसरा आपका वायर ले लेना है, जो कि amplifier का जो कि तार आता है, जो कि माइनस और प्लस, सिंपल इसमें आप लोग पहला स्पीकर का जो कि बचा है जो कि आपका प्लस पॉइंट और दूसरा स्पीकर का माइनस पॉइंट, तो इसमें आपका माइनस पॉइंट में आपका ब्लैक वायर डाल देना है और दूसरा स्पीकर का प्लस मतलब रेड वायर डाल देना है। इसी प्रकार आपको कनेक्शन करना पड़ेगा। ये आपका थोड़ा सा अलग टाइप का कनेक्शन है जो कि सीरीज कनेक्शन काफी लोग नहीं जानते होंगे, तो आप लोग इसी प्रकार कर सकते हैं सीरीज कनेक्शन। और आप लोग सोलो स्पीकर या एटम वाला स्पीकर में भी कर सकते हैं, जो कि ओम मैचिंग करना आना चाहिए, मतलब two ohm four ohm eight ohm इस तरह आपका ओम मैचिंग आना चाहिए। और ये मेन चीज है, तो ये आप सभी को बता रहा हूँ। चलिए बात करूंगा इस amplifier में आप लोग दो स्पीकर चला सकते नहीं चला सकते। तो देखिए दोनों स्पीकर अगर आपका एट एट ओम का होगा तो इस amplifier में आप लोग नहीं चला सकते। तो बोलिए कैसे, देखिए दोनों स्पीकर आपका एट एट आपका आ जाता है सोलह ओम, क्योंकि सीरीज में आपका ओम बढ़ता है और parallel में आपका ओम घटता है, मैं आपको पहले भी बोल चुका हूं। और इस amplifier में सोलह ओम का ऑप्शन नहीं दिया है, ओनली इसमें आपको टू ओम और फोर ओम का ही ऑप्शन दिया है। तो इसमें आप लोग दो स्पीकर नहीं चला सकते, सीरीज करके आप लोग दो स्पीकर नहीं चला सकते। इसमें आपको ओनली parallel करके आप लोग दो स्पीकर चला सकते हैं। तो इस प्रकार आप लोग सीरीज और parallel connection करके आप लोग चला सकते हैं, कोई भी amplifier हो या स्पीकर हो आप लोग चला सकते हैं। हालांकि इस amplifier में आप लोग parallel connection करके ही चलाएंगे तो आपका बेस्ट होगा। जैसे मैं आपको बताऊं उसी प्रकार आपको चलाना है। आपका हज़ार वाट का लोड डाल सकते हैं जो पंद्रह इंच हिसाब से भी बारह इंच हिसाब से, लेकिन स्पीकर की वॉइस कॉल को देखते हुए आप लोग चला सकते हैं। नहीं तो बेस्ट लोड में कहूँगा आप लोग आठ सौ लेकर साढ़े आठ सौ या नौ सौ का ही लोड डालिए, सबसे बेस्ट आपका रिजल्ट सुनने को मिल जाएगा। चलिए आप सभी को और भी एक चीज़ बता देता हूँ ताकि आप सभी कोई भी कंफ्यूज ना हो। तो कौन सा, तो सबसे बात करूंगा जैसे आप सभी को बता चाहूँगा जो सीरीज और parallel जो कि ओम घटता है और ओम बढ़ता है, तो उसके लिए एक फॉर्मूला भी आता है। तो आप सभी को फॉर्मूला भी बता देता हूँ ताकि आगे चले आपको कोई भी दिक्कत ना हो, आप लोग किसी प्रकार का भी मतलब ओम और मतलब मैचिंग कर सकते हैं आसानी से। तो चलिए सबसे पहले बात करूंगा parallel connection का फॉर्मूला। तो देखिए अगर मान लीजिए आपके पास दो स्पीकर होगा एटम वाला और उसे आप लोग parallel connection करना चाहते हैं, तो देखिए दोनों स्पीकर की ओम है उसे आपको भाग देना पड़ेगा जितना भी स्पीकर की संख्या है, मतलब कितना पीस स्पीकर है उसे आपस में जोड़कर, मतलब दो स्पीकर है तो दो भागा देना पड़ेगा। और ओम कितना है आपका स्पीकरों का, आठ ओम है, तो इसे आप लोग भाग दीजिए करीब आपका चार निकल आएगा, तो ये आपका फोर ओम आ जाता है। जैसे आप सब बोल चुका हूँ जो पैरेलल में आपका ओम घटेगा तो ऐसे आपका एट एट आपका आ जाता है, मतलब फोर ओम। जैसे आपका ओम घट रहा है, अगर ये सब सीरीज में कनेक्शन करेंगे इसी को ही आपका एट एट आपका सोलह ओम आ जाएगा, तो उसका आपका क्या फॉर्मूला आएगा, तो उसी प्रकार आपका दोनों स्पीकर का एट ओम आपका रखना पड़ेगा, जो कि एट ओम, और नीचे आपका आ जाएगा स्पीकर की संख्या जो कि दो स्पीकर है, तो ये आपका आपस में इसे इंटू कर देना है, मतलब गुना कर देना है। ये आपका आठ दूने सोलह, ये आपका सोलह ओम आ जाता है। तो ये आप लोग देख सकते हैं जो कि ओम बढ़ रहा है और पैरेलल में आपका ओम घट रहा है। तो आप सभी को पता चलेगा जो कि सीरीज और पैरेलल कनेक्शन कैसे करना है और कैसे होता है, और इस amplifier के बारे में आपको फुल जानकारी भी मिल गया, कैसे करना है, कितना लोड देना है, किस तरह करना है, सारा कुछ इस वीडियो में आपको जानकारी मिल गया है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सबको जरूर अच्छा लगा, और लगा है तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा। थोड़ा सा वीडियो लंबा बनाए लेकिन बहुत इन्फॉर्मेशन आपको देने की भी पूरी कोशिश किया हूँ। तो चले इस वीडियो में यहीं तक।